हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं abhishek bhargava bhargava classes के इस यूट्यूब चैनल में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है छत्तीसगढ़ करंट अफेयर 1 और 2 सितंबर 2020। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होते हैं। जितने भी करंट अफेयर यहाँ पर लिए जाते हैं वो सारे के सारे बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले एक बात और कहना चाहूँगा कि यदि अभी तक आप लोगों ने bhargava classes के इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल का आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। यदि वीडियो का नोटिफिकेशन यूट्यूब के माध्यम से नहीं मिल रहा है तो जाकर bhargava classes Telegram group join करिए, वहां पर इसके बाद में वीडियोस जो है वो अपलोड कर दिए जाते हैं, तो वहां से आप देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं आज के करंट अफेयर में क्या है। आज का करंट अफेयर शुरू करने से पहले कल का जो करंट अफेयर हमने किया था उसमें जो क्वेश्चन पूछा था उसका आंसर देख लेते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चों ने थोड़ा सा गलत आंसर दिया था, इसलिए देख लेते हैं। ठीक है, तो मुनगा महाअभियान प्रतिवेदन पुस्तिका का किसने किया विमोचन? तो यहाँ पर जो सही आंसर था वो था मंत्री उमेश पटेल। ठीक है, तो ये जो है इसका बिल्कुल सही आंसर है। ठीक, मंत्री उमेश पटेल ने स्वयं सेवकों के भावनाओं को देखते हुए प्रकृति के सौंदर्य से आच्छादित खेतों के बीच सड़क मार्ग में अपनी गाड़ी रोककर उक्त प्रतिवेदन पुस्तिका का विमोचन जो है वो किया था। ठीक है, तो याद रखिएगा उमेश पटेल। आज का जो पहला प्रश्न है वो भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो देखिएगा, जोड़ा जैतखम का लोकार्पण किसने किया? तो यहाँ पर आपको बताना है, ये देख सकते हो आप, यहाँ पर मैंने पिक लगाई है जोड़ा जैतखम, तो इसका लोकार्पण किसने किया है? तो यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा मंत्री गुरु रुद्र कुमार ने। ठीक है, किसने किया? मंत्री गुरु रुद्र कुमार। नाम याद रखिएगा क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, स्थानीय डॉक्टर अंबेडकर वार्ड में साल लकड़ी से निर्मित जोड़ा जैतखम का लोकार्पण सोमवार को मुख्य अतिथि कैबिनेट मंत्री गुरु रुद्र कुमार ने किया। अखिल भारतीय सतनामी समाज के जिला महासचिव धनसराज टंडन ने बताया, इस मौके पर मंत्री के स्वागत में बाइक रैली भी निकाली गई। तो याद रखिएगा गुरु रुद्र कुमार ने जो है वो किया। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। राष्ट्रीय पोषण माह के रूप में कौन से माह को मनाया जाएगा? तो राष्ट्रीय पोषण माह के रूप में जो है वो सितंबर माह को मनाया जाएगा। ठीक है, तो पोषण अभियान माह जो होगा वो सितंबर माह होगा। क्यों मनाया जाएगा वो भी देख लेते हैं। तो राष्ट्रीय पोषण माह के रूप में मनाया जाएगा सितंबर माह को। इसका मुख्य उद्देश्य जन आंदोलन और जन भागीदारी से कुपोषण को मिटाना है। किसको मिटाना है? कुपोषण को मिटाना है। इस वर्ष पोषण माह 2020 दो मुख्य उद्देश्य पर आधारित है। पहला, अति कुपोषित बच्चों को चिन्हित और उनकी मॉनिटरिंग, तथा दूसरा जो है वो किचन गार्डन को बढ़ावा देने के लिए पौधारोपण अभियान। तो ये दो अभियान के तहत ये पोषण अभियान देश में चलाया जाएगा। सितंबर माह पूरा इसके लिए दिया जाएगा। ठीक है, तीसरा प्रश्न है कि भारत की पहली कार्डियोलॉजिस्ट जिनका हाल ही में निधन हुआ, यह भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा। यहाँ पर जो सही आंसर है वो है डॉक्टर एस पद्मावती। क्या नाम है? Doctor S Padmavati. आप यहाँ पर इनकी पिक देख सकते हैं।
प्रसिद्ध कार्डियोलॉजिस्ट डॉक्टर पद्मावती शिवरामकृष्ण अय्यर का दिल्ली में कोविड 19 इन्फेक्शन के बाद निधन हो गया। वह 103 वर्ष की थी। पद्मावती भारत की पहली महिला कार्डियोलॉजिस्ट थी, ठीक है, तो याद रखिएगा। चौथा प्रश्न है कि भारत के सकल घरेलू उत्पाद, जिसको हम जीडीपी कहते हैं, कि शुरुआती महीनों वाली तिमाही में कितनी गिरावट हुई, और जो कि बहुत ज्यादा गिरावट है, कितनी गिरावट हुई है? 23.9%। ये आप लोगों ने सभी ने सुना होगा, ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। केंद्र सरकार के सांख्यिकी मंत्रालय के अनुसार 2020-21 वित्त वर्ष की पहली तिमाही यानी अप्रैल से जून के बीच विकास दर में 23.9% की गिरावट दर्ज की गई है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा। पांचवा क्वेश्चन है कि छत्तीसगढ़ खादी तथा ग्रामोद्योग के उत्पादों की मार्केटिंग के लिए किसका शुभारंभ किया गया? यहाँ पर आप देख सकते हैं ये वैन का जो है वो शुभारंभ किया गया, तो यहाँ पर आएगा मोबाइल वैन का जो है वो शुभारंभ किया गया है। देख लेते हैं, छत्तीसगढ़ खादी तथा ग्रामोद्योग बोर्ड के अध्यक्ष श्री राजेंद्र तिवारी ने खादी तथा ग्रामोद्योग बोर्ड के माध्यम से उत्पादित सामग्रियों की मार्केटिंग के लिए आज यहाँ मोबाइल वैन का विधिवत शुभारंभ किया। इस मोबाइल वैन के माध्यम से खादी तथा ग्रामोद्योग बोर्ड के उत्पादों का प्रचार प्रसार और विक्रय को बढ़ावा दिया जाएगा। इस अवसर पर छत्तीसगढ़ खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड के प्रबंधन संचालक श्री राजेश राणा उपस्थित थे, तो याद रखिएगा, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे। छठवां क्वेश्चन भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। टैक्स कलेक्शन में छत्तीसगढ़ का कौन सा शहर देश में तीसरे स्थान पर रहा है? तो पूरे देश में जो है वो शहर जो है तीसरे स्थान पर रहा है, तो उसका नाम आपको बताना है किसमें, टैक्स कलेक्शन में, तो वो है रायपुर। रायपुर जो है वो टैक्स कलेक्शन में पूरे देश में जो है तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है। तो जीएसटी कलेक्शन को लेकर जहां केंद्र को निराशा हाथ लगी है, वहीं जीएसटी क्षतिपूर्ति को लेकर राज्यों के विरोध के बीच छत्तीसगढ़ के लिए राहत भरी खबर है। जीएसटी कलेक्शन में छत्तीसगढ़ ने अच्छी ग्रोथ हासिल की है। केंद्र ने मंगलवार को अगस्त माह में हुए टैक्स कलेक्शन के आंकड़े जारी किए गए। इसके मुताबिक अगस्त 19 के मुकाबले इस साल जीएसटी कलेक्शन में 6% की वृद्धि दर्ज की गई है। पिछले साल के मुकाबले इस साल 6% की वृद्धि जो है वो दर्ज की गई है। अगस्त 19 में जहां जीएसटी कलेक्शन 1873 करोड़ था, वहीं इस साल उन्नीस सौ चौरानवे करोड़ जो है वो टैक्स कलेक्शन रहा, ठीक है। छत्तीसगढ़ का रायपुर प्रदेश देश में तीसरे स्थान पर रहा, किसमें, टैक्स कलेक्शन में। तो याद रखिएगा टैक्स कलेक्शन में छत्तीसगढ़ को 6% की वृद्धि हुई है और रायपुर जो है वो तीसरे स्थान पर रहा है, ठीक है। अब इसके बाद जो आपका लास्ट क्वेश्चन है, जो आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर आंसर करना है। देखिए बहुत छोटा सा वीडियो, आराम से आप जो है शुरू से लेकर लास्ट तक देख सकते हैं और जो क्वेश्चन आपको नोट डाउन करना है वो नोट डाउन भी कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको पीडीएफ की इतनी रिक्वायरमेंट नहीं है। पीडीएफ की रिक्वायरमेंट देखिए जिनको है वही सिर्फ पेड ग्रुप ज्वाइन करिएगा। मैंने कई बार बोला है आप लोग मैसेज ना करें, क्योंकि पीडीएफ जो है वो सिर्फ और सिर्फ पेड ग्रुप के लिए है, वो भी उनके लिए है जिनके पास में समय नहीं होता है, ठीक है, जो घर में काम में व्यस्त रहते हैं या फिर नौकरी या जॉब करते हैं, ये उनके लिए ये पेड ग्रुप बनाया गया है। तो हर कोई जो है वो पेड ग्रुप से जुड़ने के लिए मैसेज ना करें, और वो फ्री भी नहीं है, उसके अंदर आपको फीस देना पड़ता है। तो आप फीस ना देना चाहते हैं तो आप क्वेश्चन जो है वो नोट डाउन कर सकते हैं, या तो आप दो बार इसको सुन लेंगे तो आपको खुद ब खुद याद हो जाएगा, ठीक है। तो आज का जो प्रश्न है वो है बीसवें वसुंधरा सम्मान से किनको मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने सम्मानित किया। यह प्रश्न हमने कर लिया, लेकिन फिर भी प्रैक्टिस के माध्यम से आपको क्या करना है, नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर आंसर देना है। सुझाव जो है अपने कमेंट सेक्शन में करते रहिएगा, सुझाव के माध्यम से ही वीडियोस बनाने की जो है वो तैयारी की जाती है, तो वो सुझाव जो है वो कमेंट सेक्शन में करते रहिएगा, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।